अगर साउथ के एक्टर्स भी वही सब करेंगे जो बॉलीवुड के कुछ एक्टर्स ने शुरू किया था तो इंडस्ट्री कोई भी हो, जमीन पर लाते देर नहीं लगेगी। दरअसल साउथ इंडस्ट्री का बोलबाला पूरे देश में हो गया है, लेकिन आपको अब भी यहाँ हिंदी बेल्ट में कोई कुत्ता भी नहीं पूछता है। आज बॉलीवुड एक हिट फिल्म के लिए तरस रही है और देखा जाए तो इसी बात का फायदा साउथ की मूवीज को मिलने लगा और यहाँ की फिल्में ब्लॉकबस्टर होने लगी। लेकिन गौ तस्करी के कितने केसेस हुए हैं आज तक? 2, 4, 5। लेकिन कश्मीरी पंडितों की मौत की संख्या तो गिन भी नहीं पाओगे। उनके साथ हुई दरिंदगी को आप 3-4 केसेस से कैसे जोड़ सकते हो? The Kashmir files film में जब 30 साल पुरानी घिनौनी सच्चाई को परत दर परत खोलकर दिखाया गया तो ये बात कई लोगों को हजम नहीं हुई। कांग्रेस के नेताओं ने फिल्म का विरोध किया तो केजरीवाल जैसों ने फिल्म का मजाक ही बना डाला। वो अलग बात है कि अब ये बेपैंदी का लोटा अपने ट्वीट्स में कश्मीरियों की बात करके उन्हें फेवर में लेने की कोशिश में लगा हुआ है। ये एक ऐसी फिल्म थी जो मात्र 20 करोड़ की लागत से बनी थी, लेकिन पब्लिक के जबरदस्त सपोर्ट के कारण फिल्म ने 300 करोड़ से ज्यादा का बिजनेस कर डाला। फिल्म देखकर जिनके पिछवाड़े में आग लगी, उनकी आग तो तुरंत बुझाने में राष्ट्रवादियों ने देरी नहीं की। हालांकि फिल्म इंडस्ट्री से भी फिल्म को काफी अप्रिसिएशन मिला। अब इस फिल्म को लेकर एक और विवाद आ खड़ा हुआ है और इसे दुखद ही कहेंगे कि ये साउथ एक्ट्रेस की तरफ से दिया गया बयान है। दुख की बात है कि 2-4 कौड़ी की एक्ट्रेसेस के कम नॉलेज के कारण इन्हें अच्छे बुरे में फर्क नहीं दिखता और वैसे भी जब इनकी फिल्म रिलीज होने को होती है तो ये किसी भी तरह की बयानबाजी करके सबका ध्यान अपनी तरफ खींचना चाहते हैं। साउथ की एक्ट्रेस साई पल्लवी ने एक इंटरव्यू के दौरान कहा कि एक फिल्म आई थी the Kashmir files, उसमें कश्मीरी पंडितों को मुस्लिमों द्वारा मारते दिखाया गया। अगर आप उसे रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट के तौर पर देखते हैं तो हाल ही में जब एक भीड़ ने जय श्री राम का नारा लगाते हुए एक मुस्लिम को मार दिया था तो ये दोनों केसेस में कोई डिफरेंस नहीं है। आप किसी रिलीजन को हर्ट नहीं कर सकते। साई पल्लवी का मानना है कि हजारों लाखों हिंदुओं को मारे जाना, उनकी बहन बेटियों को रेप कर मार देना, उन्हें रातों रात अपने घरों से निकल कर भगा देना, पति के खून से भरे चावल को पत्नी को खिलाना, ये सारी बातें और एक चोर जो गाय चोरी करके ले जाते हुए भीड़ का शिकार हो जाता है, ये दोनों सेम बातें हैं। गौ तस्करी के कितने केसेस हुए हैं आज तक? 2, 4, 5। लेकिन कश्मीरी पंडितों की मौत की संख्या तो गिन भी नहीं पाओगे। उनके साथ हुई दरिंदगी को आप 3-4 केसेस से कैसे जोड़ सकते हो? ऐसी मूर्खता भरी बातें एक फिल्म में ठुमके लगाने वाली 2 कौड़ी की एक्ट्रेस ही कर सकती है, जिसे ना अपने इतिहास का पता है ना भविष्य का। वैसे भी भविष्य की जानकारी तो हम दे ही देंगे, आने दो आपकी आने वाली फिल्में। अगर देश में कोई भी व्यक्ति ये समझता है कि मैं तो इस पद पर हूं या मैं सेलिब्रिटी हूं और किसी के भी सेंटिमेंट्स के साथ खेल सकता हूं, तो ये गलतफहमी उन्हें दिमाग से निकाल देनी चाहिए।
यहाँ क्योंकि ये घटिया बयानबाजी साउथ की एक्ट्रेस ने की है तो हम फिल्म इंडस्ट्री पर बात करेंगे। साउथ फिल्म मेकर्स एक्टर्स के बेहतरीन टैलेंट के कारण पूरे देश में उनके काम को अप्रिशिएट किया जाता है। ये अप्रिसिएशन केवल उनके काम को लेकर नहीं होता है, बल्कि उनके ऑफ कैमरा किए गए कार्यों के कारण भी होता रहा है। यानी राष्ट्रवादी विचार, अपने धर्म के प्रति आस्था और इनका डाउन टू अर्थ होना। ऐसा नहीं है कि साउथ फिल्म इंडस्ट्री में 5 साल से पहले अच्छी फिल्में नहीं बनती थी, लेकिन नॉर्थ इंडिया में एक्सपोजर मिलना अब शुरू हुआ है, क्योंकि वहां के एक्टर्स की सिंप्लिसिटी लोगों को भाने लगी है। फिल्म स्क्रिप्ट, एक्टिंग, ये सारी टेक्निकल चीजें बाद में आती हैं, लेकिन अगर उसी साउथ फिल्म इंडस्ट्री से इस तरह के बयान आएंगे जो साई पल्लवी ने बोला है तो फिर ये दुखदाई है और जनता को दुख होता है तो उसका भुगतान वो एक्ट्रेस तो झेलेगी ही, लेकिन कहीं ना कहीं इसका असर पूरी इंडस्ट्री पर भी पड़ेगा। गौ तस्करी में कोई भी मारा जा सकता है। अगर उस गाड़ी को हिंदू चला रहा होता तो वो भी मारा जाता, जो कि गलत है, ये मैं मानता हूं। लेकिन कश्मीर में सिर्फ हिंदू मारे गए तो ये दोनों बातें एक कैसे हो सकती है? ये चीज इस दो कौड़ी की एक्ट्रेस को समझना चाहिए। और अब क्या समझेंगी, अब तो पब्लिक इनकी फिल्मों को डब्बा बंद करके खुद समझा देगी। फिल्म, मनोरंजन जगत, ये सारी चीजें राष्ट्र धर्म से बढ़कर नहीं है। यदि एक एक्टर पर्दे पर लगातार देशभक्ति की बातें करता हो और रियल लाइफ में इस तरह की घटिया बयानबाजी करेगा तो अब बर्दाश्त नहीं किया जाता। आप पर्दे पर भले शाकाल का रोल करो, लेकिन ऑफ स्क्रीन आप एक सच्चे भारतीय हो जो अपने धर्म कल्चर में विश्वास करता है, तो आप हमारे लिए रियल हीरो है। इस दो कौड़ी की एक्ट्रेस को जेनोसाइड और मॉब फ्रेंजी में फर्क मालूम होना चाहिए। ये कश्मीरी पंडितों पर हुए जुल्म को दो चार गौ तस्करों की मौत के बराबर समझती है। पिछले कुछ सालों में तो सबने देखा है, धर्म के प्रति सम्मान न दिखाना, देवी देवताओं की बेइज्जती करने के एवज में पब्लिक ने बॉलीवुड को कहां ला खड़ा किया। आज बॉलीवुड एक हिट फिल्म के लिए तरस रही है और देखा जाए तो इसी बात का फायदा साउथ की मूवीज को मिलने लगा और यहाँ की फिल्में ब्लॉकबस्टर होने लगी। लेकिन अगर साउथ के एक्टर्स भी वही सब करेंगे जो बॉलीवुड के कुछ एक्टर्स ने शुरू किया था तो इंडस्ट्री कोई भी हो, जमीन पर लाते देर नहीं लगेगी। पब्लिक अगर किसी को बना सकती है तो उसे औकात दिखाने में भी समय नहीं लगाती। क्या कभी आपने नमाज के बाद पत्थरबाजी करते लोगों पर कुछ बोला? क्या आपने एक छोटे से बयान को लेकर नुपुर शर्मा को जान से मारने पर आमादा भीड़ पर कुछ बोला? नुपुर शर्मा के पुतले को सरेआम सड़क के बीच लटकाकर अपना गुस्सा दिखाना, ये सब कौन कर रहा है? हर रोज न्यूज़ चैनल्स में जो दिखाया जाता है कि किस प्रकार से हिंदू अपना घर छोड़कर पलायन कर रहे हैं, ये सब कौन करवा रहा है, किसके कारण हो रहा है? साई पल्लवी, आपकी पीड़ा भी समझ में आ रही है। दरअसल साउथ इंडस्ट्री का बोलबाला पूरे देश में हो गया है, लेकिन आपको अब भी यहाँ हिंदी बेल्ट में कोई कुत्ता भी नहीं पूछता है। ना आप बाहुबली का हिस्सा रही हैं, ना KGF का, ना पुष्पा का और ना RRR का। तो पीड़ा तो समझ आ रही है, लेकिन खुद को लाइमलाइट में लाने का ये तरीका आपको भारी पड़ेगा।
माना कि किसी आने वाली फिल्म को प्रमोट करने के चक्कर में आप ये उलूल जुलूल बयानबाजी कर रही हो, लेकिन ज्ञान के अभाव में इस तरह की बयानबाजी का सीधा खामियाजा आपके करियर पर पड़ेगा और वो आप आगे देखोगे भी। इनका ये बयान क्यों धर्म विरोधी है, इसका एक एग्जाम्पल ये भी है कि इनको सपोर्ट करने के लिए कांग्रेस के लोग आ चुके हैं। तो ये खुद समझ में आ जाता है कि जब कांग्रेस किसी के सपोर्ट में उतर जाए तो समझो पक्का उस बंदे ने राष्ट्र विरोधी, धर्म विरोधी बयानबाजी की होगी। कांग्रेस का समर्थन एक मुहर की तरह है जिससे सही गलत का फैसला करने में आसानी हो जाती है। ये बड़ा अजीब है कि आज किसी भी विषय पर बात चले, जय श्री राम को बीच में ज़रूर यूज़ किया जाता है, जय श्री राम के नारे का जिक्र ज़रूर होता है, लेकिन नेगेटिव वे में। साई पल्लवी जी, आपका करियर अब डाउनफॉल की तरफ जाने की शुरुआत हो चली है और ये शुरुआत आपने खुद की है। जब पब्लिक ने गलत चीज़ों के समर्थन पर अपने चहीते बॉलीवुड स्टार्स को नहीं बख्शा तो आप तो कहीं गिनती में भी नहीं आती। मैं तो जाते जाते इतना ही कहूँगा आपको, गेट वेल सून। जय हिंद, वंदे मातरम।